नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। इस वक्त हम मौजूद हैं बारह Tughlak Lane के बाहर। जी हां, बारह Tughlak Lane यानी कि Rahul Gandhi, कांग्रेस के वायनाड से सांसद Rahul Gandhi का निवास स्थान। अब से कुछ देर पहले यहां पर दिल्ली पुलिस की एक टीम पहुंची थी और जाकर के उन्होंने जो है पूछताछ करने के सिलसिले में, Rahul Gandhi से पूछताछ करने के सिलसिले में यहाँ पर वो पहुंचे थे और लगभग जो है दो घंटे तक इंतज़ार करने के बाद यहीं बारह Tughlak Lane में Rahul Gandhi से उन्होंने मुलाकात की और पूछताछ की। दरअसल ये पूरा का पूरा जो मामला है, सोलह मार्च को जो नोटिस दिया गया था यहाँ पर दिल्ली पुलिस की तरफ से, जो Rahul Gandhi का बयान सामने आया था भारत जोड़ो यात्रा की समाप्ति पर, जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में जब भारत जोड़ो यात्रा समाप्त की गई थी Rahul Gandhi की तरफ से, उसके बाद जो भाषण दिया गया था, जब सेरेमनी कंक्लूड हो रही थी उस समय भाषण दिया गया था बर्फबारी के बीच, उस दौरान Rahul Gandhi ने जो बातें कही थी उसको लेकर के पहले पंद्रह मार्च को नोटिस देने के लिए इसी बारह Tughlak Lane पर जो है दिल्ली पुलिस की टीम पहुंची, लेकिन यहां पर तीन घंटे इंतजार करने के बाद Rahul Gandhi की उनसे मुलाकात नहीं हो पाई। उसके बाद दोबारा से अगले दिन जो है सोलह मार्च को यहाँ पर दिल्ली पुलिस की टीम पहुंची और डेढ़ घंटे तक जो है इंतजार करने के बाद फिर Rahul Gandhi उनसे मिले और वो नोटिस उन्होंने रिसीव किया। अब उसी सिलसिले में आज पूछताछ करने के लिए रविवार को उन्नीस मार्च को दिल्ली पुलिस की टीम यहाँ पर पहुंची थी, जिसमें खुद special CP Sagarpreet Hooda, law and order special CP Delhi police के, वो यहाँ पर पहुंचे हुए थे। डेढ़ घंटे तक उन्होंने इंतजार किया और उसके बाद अभी लेटेस्ट जो अपडेट सामने आया, उन्होंने जो बताया मीडिया कर्मियों को कि उनकी जो यहाँ पर मुलाकात है Rahul Gandhi से हो गई है और वो जो बयान दिया गया था महिलाओं को लेकर, यौन उत्पीड़न को लेकर के, बलात्कार को लेकर के जो बयान दिए गए थे Rahul Gandhi की तरफ से, उसको लेकर के दरअसल ये पूछताछ लगातार की जा रही थी और कहा जा रहा था कि उन महिलाओं के बारे में जानकारी देनी होगी Rahul Gandhi को जिन्होंने Rahul Gandhi को बताया है कि उनके साथ ये बलात्कार वाली घटना हुई है। क्योंकि आपको बता दें पूरा मामला दरअसल ये है कि जो भाषण दिया गया था Rahul Gandhi की तरफ से, उसमें यहाँ पर कहा था Rahul Gandhi ने श्रीनगर में कि आपने देखा होगा पूरी भारत जोड़ो यात्रा के दौरान, ये Rahul Gandhi ने जो कहा था कि लोगों से वहाँ पर श्रीनगर में कि आपने देखा होगा कि भारत जोड़ो यात्रा के दौरान बहुत सी महिलाएं मुझे जो है रास्ते में मिली, वो रो रही थी। वो दरअसल इसलिए रो रही थी, ये Rahul Gandhi का कहना है कि वो दरअसल इसलिए रो रही थी कि उनके साथ जो है मोलेस्टेशन हुआ है, उनके साथ रेप हुआ है और आकर के उन्होंने अपनी पीड़ा जो है वो मेरे साथ शेयर की है। और जब मैंने उन महिलाओं से कहा कि आपको इसके लिए पुलिस में जाना चाहिए, आपको पुलिस से बात करनी चाहिए, तो उन आ, पुलिस को जानकारी देनी चाहिए, तो उन महिलाओं का कहना था कि नहीं, ये इस बारे में अगर आप पुलिस को बताएंगे तो हमारे लिए मुसीबतें खड़ी हो जाएंगी, इसलिए पुलिस को नहीं बताइए, आपको जो है पता लगना चाहिए था, इसलिए हम आपको ये बात बता रहे हैं। ये पूरा का पूरा मामला जो है तीस जनवरी का है, जब भारत जोड़ो यात्रा समाप्त हो रही थी। बहरहाल अब उसके पैंतालीस दिन के बाद यहाँ पर जो नोटिस दिया जाता है दिल्ली पुलिस की तरफ से और उसमें जो है डिटेल्स की बात की जाती है कि आखिरकार वो कौन महिलाएं हैं, वो उसके बारे में डिटेल्स बताइए दिल्ली पुलिस को, ताकि उनकी जो है सुरक्षा की जा सके और जिन्होंने ये हरकत उनके साथ की है, मोलेस्टेशन की हो, रेप की हो, उनको जो है यहाँ पर कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। तो यहाँ पर सोशल मीडिया पोस्ट से ही खुद दिल्ली पुलिस ने इस मामले में संज्ञान लेते हुए इसमें जो है वो नोटिस Rahul Gandhi को दिया था। और अगर बात की जाए यहाँ पर congress party की, तो congress party का उस समय रिएक्शन सामने आया था और कहा था congress party ने कि पैंतालीस दिन के बाद क्यों जो है इस मामले में जो है जानकारी ली जा रही है, क्यों 45 दिन के बाद जो है इसमें नोटिस दिया जा रहा है। अब जब पुलिस यहाँ पर दोबारा से पहुँची तो उसके बाद आपको बता दें कई बड़े कांग्रेसी नेता यहाँ पर Rahul Gandhi के निवास स्थान पर पहुँचे उनसे बात करने के लिए, जिसमें खुद राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत शामिल थे, congress party के वरिष्ठ यहाँ पर नेता और कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश उसमें शामिल थे। उनके अलावा अगर बात की जाए तो congress party के प्रवक्ता पवन खेड़ा भी यहाँ पर उनसे उसी दौरान मिलने पहुँच गए जब दिल्ली पुलिस यहाँ पर पहुँची हुई थी। हालाँकि अब जो वो डेढ़ घंटे इंतजार करने के बाद, मुलाकात करने के बाद दिल्ली पुलिस की टीम जो है वो वापस जा चुकी है, लेकिन अभी भी जो तमाम सुरक्षा बल हैं वो बाहर जो है वो यहाँ पर मौजूद हैं, उनको यहाँ पर एहतियात बरतते हुए उनको बाहर रखा गया है। लेकिन इसी बीच बड़ा सवाल यही जो यहाँ पर दिल्ली पुलिस की तरफ से कहा जा रहा है कि जो तीस जनवरी का वो पूरा मामला है उसको लेकर के ही जो है हम पूछताछ करने के लिए पहुँचे थे। लेकिन अब इसमें दिल्ली पुलिस ने कहा है कि जो Rahul Gandhi से मुलाकात करने के बाद उनको बताया गया है कि इसमें जो है बहुत सारे लोग उनको मिले थे, तो उनको जो है रिकॉल करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा वो कौन कौन थे। बहुत लंबी ये यात्रा थी, इसीलिए उनको जो है एक लंबा समय इसमें चाहिए। इससे पहले congress party का इसमें बयान जो सामने आया था, congress party ने कहा था कि इसमें जो है कानूनी तौर पर हम जो है इसका जवाब देंगे। Rahul Gandhi के जो कानूनन तौर पर इसका जवाब देने के लिए टीम को जो है लगाया गया है। लेकिन इस बीच सवाल ये उठता है कि अगर जवाब देने के लिए इतना लंबा समय लग रहा है Rahul Gandhi की टीम की तरफ से, तो उस समय जब ये भाषण दिया गया था, जब ये बातें पब्लिकली कही गई थी जनसभा के अंदर, तो उस समय क्या Rahul Gandhi के पास कोई डेटा था, क्या कोई रिकॉर्ड था, या फिर उन्होंने राजनीतिक लाभ के लिए इन सब बातों को कहा था जम्मू कश्मीर में, क्योंकि कुछ देर बाद जो है नॉर्थ ईस्ट की तीन राज्यों में चुनाव होने वाले, तो इसको लेकर के भी बड़ा सवाल उठाया जा रहा है कि क्या जो यहाँ पर भाषण जो है नेताओं की तरफ से दिए जाते हैं, क्या वो भाषण किन्हीं तथ्यों के आधार पर दिए जाते हैं, या फिर उनको केवल और अपने पॉलिटिकल स्टंट के लिए उन भाषणों को जो है पब्लिक के बीच कहा जाता है ताकि पॉलिटिकल माइलेज उनको मिल सके। क्योंकि आपको Rahul Gandhi के बारे में बता दें तो वो लगातार हर स्पीच में किसी ना किसी विवाद का सामना करते हैं। एक तरफ ये अभी जो जम्मू कश्मीर में उन्होंने बयान दिया ये जो है सुर्खियों में है, दूसरी तरफ अगर बात करें तो ब्रिटेन में जाकर के जो उन्होंने भाषण दिए, लंदन में जो उन्होंने भाषण दिए हैं, आपने वहाँ की सांसदों से जो आग्रह किया उसको लेकर के विवाद मचा हुआ है। इस समय बजट जो सत्र है उसका दूसरा चरण जो है चल रहा है, लेकिन लगातार इसी विवाद के बीच की Rahul Gandhi माफ़ी मांगे हैं, उन पर देशद्रोह का इसमें मुकदमा चले, और दूसरी तरफ congress party की तरफ से जो हंगामा किया जा रहा है सदन के अंदर कि हम जो है माफ़ी नहीं मांगेंगे, इसको लेकर के देशद्रोह नहीं है, तो कहीं ना कहीं संसद उस वजह से उसकी जो कार्यवाही है वो यहाँ पर ठप पड़ी हुई है। लेकिन इस बीच सवाल यही है कि आखिरकार Rahul Gandhi लगातार हॉटस्पॉट जो है वो यहाँ पर बने हुए हैं, congress party के एक बड़ा चेहरा है, पूर्व में अध्यक्ष रह चुके हैं, लेकिन बार बार जो वो बयान देते हैं उससे कहीं ना कहीं यहाँ पर विवादों में खड़े दिखाई देते हैं और bhartiya janta party को हमेशा जो है वो मौका मिल जाता है यहाँ पर Rahul Gandhi को घेरने का, क्योंकि बार बार अगर Rahul Gandhi की बात की जाए तो उनको congress party की तरफ से, कांग्रेस के तमाम नेताओं की तरफ से प्रोजेक्ट किया जाता है कि वो यहाँ पर जो है अगले पीएम पद के दावेदार होंगे। बहरहाल अब यहाँ पर देखना होगा कि इस मामले में जो कहा गया है कि एक लंबा समय चाहिए Rahul Gandhi को नोटिस का जवाब देने के लिए, लेकिन अब कितना समय वो और लेंगे। और इस दौरान जो रिएक्शन यहाँ पर सामने आया, जयराम रमेश का रिएक्शन सामने आया। जयराम रमेश ने कहा कि ये 45 दिन बाद क्यों जो है ऐसा नोटिस दिया गया। तो यहाँ पर जनता का सवाल ये इस बीच उठ करके आ रहा है कि वो महिलाओं को इंसाफ मिलना चाहिए, चाहे उसमें 45 दिन बाद वो नोटिस मिला हो, लेकिन क्या यहाँ पर congress party चाहती है कि उन महिलाओं को इंसाफ मिले या फिर ना मिले? क्या 45 दिन हो चुके हैं तो उन महिलाओं को इंसाफ मिलना चाहिए या फिर नहीं मिलना चाहिए? और अगर बात की जाए यहाँ पर इतनी जल्दी अगर congress party को इंसाफ दिलाने की है तो यहाँ पर Rahul Gandhi ने जो बाहर जाकर विदेशों में बयान दिए, जम्मू कश्मीर को लेकर जो वहाँ बयान दिए, अभी हाल ही में मार्च के दूसरे हफ्ते में जब Rahul Gandhi ब्रिटेन में थे तब उनके तरफ से जो कहा गया कि मैंने आतंकवादियों को जम्मू कश्मीर में देखा है, आतंकवादियों ने मुझे देखा है, लेकिन किया कुछ नहीं। तो सवाल तब भी उसको लेकर के ये उठता है कि अगर Rahul Gandhi ने आतंकवादियों को देखा है तो उसको लेकर यहाँ पर सुरक्षा बलों को आगाह क्यों नहीं किया, उस समय क्यों नहीं बताया गया Rahul Gandhi की तरफ से कि मैंने जो है यहाँ पर आतंकवादियों को अपनी आंखों से देखा है, लेकिन उन्होंने मुझे किया कुछ नहीं। क्या वो इंतजार कर रहे हैं एक और बड़ी घटना का जम्मू कश्मीर में, उस समय क्यों नहीं बताया गया? और ये इतने दिनों के बाद, इतने हफ्तों के बाद जो है ब्रिटेन में जाकर के इस बात का वो खुलासा कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये सब जो बातें कही गई Rahul Gandhi की तरफ से ये विवादों के घेरे में है कि इस तरह की वो बातें क्यों करते हैं, क्या इसमें कोई सच्चाई है या फिर केवल और केवल झूठ परोसने का काम किया जा रहा है। और इसी मामले में अब जो है दिल्ली पुलिस ने नोटिस दे दिया है कि आपको बताना पड़ेगा वो महिलाएं कौन सी हैं, उनकी सुरक्षा के लिए ये बेहद अहम है। लेकिन इसको जो राजनीतिक अड्डा बनाया जा रहा है, यहाँ पर आम आदमी पार्टी का भी रिएक्शन सामने आया। सौरभ भारद्वाज ने इसको लेकर कहा है कि देखिए जांच एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है, जब हम पर जांच एजेंसियों का दुरुपयोग होता है तो कांग्रेस हमारे खिलाफ बोलती है, लेकिन हम ऐसा नहीं बोलें क्योंकि हम जानते हैं कि केंद्र सरकार जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह होगी कि इसमें ना तो CBI इन्वॉल्व है ना ED इन्वॉल्व है, जांच एजेंसियाँ का कोई भी यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट नहीं है। पूरी तरीके से देखा जाए तो दिल्ली पुलिस ने इसमें संज्ञान लिया है और इसमें Rahul Gandhi की मदद से जो है उन महिलाओं को न्याय दिलाने की बात है, उन महिलाओं को इंसाफ दिलाने की बात है। लेकिन इसमें भी कहीं ना कहीं कुछ विपक्षी दलों को राजनीति दिख रही है, वो इसको भी राजनीति से जोड़कर देख रहे हैं और इसको भी देख रहे हैं कि इस, इसमें जो है जांच एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है। जबकि इसमें सच्चाई ये है कि अगर Rahul Gandhi उन महिलाओं की डिटेल्स देंगे, उनके बारे में बताएंगे कि आखिरकार वो कौन महिलाएँ थी, किनके साथ ये जो है गलत हरकत हुई है, तो कहीं ना कहीं वो जिन लोगों ने वो हरकत की है, जिन लोगों ने ये बलात्कार किए हैं या मोलेस्टेशन किया है, उनको कानूनी उन पर कार्रवाई करके उनको सलाखों के पीछे भेजने का काम जो है दिल्ली पुलिस करेगी। तो यहाँ पर इसको फिर से उसी एंगल से जोड़ा जा रहा है, यानी कि Rahul Gandhi की मदद लेंगे तो भी इसको उसी एंगल से जोड़ा जा रहा है कि कहीं ना कहीं केंद्र सरकार जो है इनके पीछे पड़ी हुई है। और इसी के साथ आपको बता दें कि पवन खेड़ा का भी बयान सामने आया, उन्होंने कहा कि ये सरकार जो है वो डर गई है, डरपोक बन गई है, डरपोक होने के बाद जो है इस तरह के कदम उठाए जा रहे हैं। लेकिन ये देखिए बिल्कुल अलग केस है, इसमें ऐसा कोई भी लेना देना नहीं, कोई राजनीतिक ये केस नहीं है। इसमें केवल और केवल यहाँ पर पुलिस का यही कहना है कि वो जो महिलाओं के बारे में यहाँ पर बयान दिया गया उनके बारे में दिल्ली पुलिस को जानकारी चाहिए कि वो महिलाएं आखिरकार कौन हैं, ताकि उनको जस्टिस यहाँ पर दिलाया जा सके। बहरहाल अब इसको लेकर आपका क्या कहना है, आप अपनी राय जो है हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। सीधे हम बारह Tughlak Lane से आपके साथ हैं Rahul Gandhi के निवास स्थान के बाहर से, जहां पर कुछ देर पहले दिल्ली पुलिस पहुंची हुई थी और अब जो है वो उस नोटिस को जो है वो दे दिया गया है, नोटिस रिसीव कर लिया गया है Rahul Gandhi के कार्यालय की तरफ से। लेकिन अब उसका जवाब देने में यहाँ पर कितना समय लगेगा ये यहाँ पर देखने वाली बात होगी। कैमरा पर्सन सर्वेश्वर रावत के साथ अर्जुन खजूरिया, Pyara Hindustan, दिल्ली।